बॉलिवूड की काफे मश्यूर विलन की हो गई शादी, 60 साल के उम्र में दूसरी बार दुलहा बना ये एक्टर और ये हम बात कर रहे हैं आशिश विद्याथी की बॉलिवूड की कई फिल्मों में अपनी विलन की किर्दा से लोगों के दिलों पर गहरी चाप छोड़ने वाले आशिश विद्याथी को लेकर एक चौका देने वाली ख़बर सामने आ रही हैं साथ साल की उम्र में आशिश ने सिक्रेटली दूसरी शादी कर ली है एक्टर की शादी असम की रहने वाली रुपाली बरुआ के साथ हुई 25 माई को दोनों ने कोट मैरिज की जिसकी तस्वीरे शोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रही हैं दोनों की शादी में परिवार के लोग और करीबी दोस्ती शामिल हुएं उम्रे के साथ वे पड़ाओ पर दोबारा शादी करके आशिश विद्याती की खुशी का कोई ठीकारा नहीं है आशिश के इन तस्वीरों को देखने के बाद फैन्स भी काफी शौक हो गए लेकिन फैन्स दोनों की शादी से काफी खुश हुए और बताया दे रहे है बल आपको बता दे आशिश की दुलहन कोई एक्टरिस नहीं बलकि असम की फैशन डिजाइनर है रुपाली बरवा असम की गुहाउटी की रहने वाली है उनका कोलकता में एक फैशन स्टोर और अपना बिजनस है इसके अलावा रुपाली बुटिक और कैफे भी चलाती है आशिश और रुपाली की शादी कोलकता में हुई है सामने आई इन तस्वीरों में आशिश ओफवाइट खूरते के साथ लुंगी पहने हुए नसराय वही आशिश की दुलहन भी वाइट शेड की साड़ी में काफी खुबसूरत लग रही है तस्वीरों में दोनों गले में वर्माला पहने हुए कैमरी के लिए पोस दे रहे बतादी की रुपाली से पहले आशिश की शादी एक्टरेस राजोशी विद्याथी से वही थी जो की एक्टरेस सिंगर और ठेटर आर्टिस है लेकिन कपल की शादी ज्यादा नहीं चली और दोनों ने तलाक ले लिया बात करें आशिश के वर्क फ्रेंट की तो एक्टर को आखरी बार अमिताब बच्चन और रश्मी का मंदाना स्टारर फिल्म गुडबाई में देखा गया था वही अपने लंबी करियर में एक्टर ग्यारा भाशाओं में दोसों से भी ज्याद अफ़ल में कर चुके है इन 24 न्यूज की तरफ से आशिश और रुपाली को धेरो सारी शिप कामना है विर रपोर्ट इन 24 न्यूज मुंबाई